Only एक ऐसा Adverb है जिसे हम अपनी लाइफ में सुबह से लेकर शाम तक बहुत बार यूज़ करते हैं और उसे हम जस्ट ऐसे ही अनजाने में ही यूज़ कर देते हैं क्योंकि हमें पता है कि उसका मीनिंग केवल होता है हिंदी में। तो जहाँ पे हमें केवल की बात करनी होती है, Only की बात करनी होती है, तो हम इसको विदाउट थिंकिंग यूज़ कर देते हैं। बट बहुत बार ऐसा होता है कि हमें मैसेज कुछ और कन्वे करना होता है, बट इसके गलत यूज़ की वजह से मैसेज कुछ और कन्वे हो जाता है। तो वहाँ पे हमें पता होना चाहिए कि Only को हम कहाँ कहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। और देखिए, सबसे इम्पोर्टेंट बात ये है, और इम्पोर्टेंट क्या, ये मैं कह सकती हूँ कि एक बहुत बड़ी सरप्राइजिंग फैक्ट है कि बहुत से लर्नर्स को नहीं पता कि उन्हें Only को कहाँ यूज़ करना है। और वो बस एक बेसिक सा जो बस अपनी लाइफ में वो चाहे स्टार्टिंग में यूज़ कर देते हैं सेंटेंस के, सेंटेंस के लास्ट में यूज़ कर देते हैं, मिडिल में यूज़ कर देते हैं, बट उनको प्रॉपर यूज़ पता ही नहीं है। लेकिन अगर आप Only के बारे में अभी तक नहीं जानते, इस वीडियो में आप ये जानोगे कि Only का यूज़ कहाँ कहाँ पे होता है और आप जान के सरप्राइज होगे कि अरे ऐसा भी होता है, हमें तो ऐसा पता ही नहीं था कि Only इस तरह से किसी भी सेंटेंस के मीनिंग को मॉडिफाई कर सकता है। Only का बस एक यूज़, सब्जेक्ट से पहले यूज़ कर रहे हैं, ऑब्जेक्ट के बाद यूज़ कर रहे हैं, वर्ब से पहले यूज़ कर रहे हैं, नाउन के बाद यूज़ कर रहे हैं, जहां पे भी आप इसे यूज़ करोगे ये एक ही सेंटेंस में टोटल मीनिंग को चेंज कर देता है सेंटेंस के। तो अगर आपको भी ये सारे यूजेज जानने हैं Only के, तो इस वीडियो में आप लास्ट तक बने रहिएगा और आज आप Only के बारे में एक न्यू थिंग सीख कर जाएंगे और I think उसे अपनी लाइफ में अप्लाई भी कर पाएंगे। Hello everyone, I am Aarti, welcome to my YouTube channel Aarti English classes. अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो चलो स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। आज की वीडियो बेस्ड है Only पर, ठीक है। Only का जैसे कि आप मीनिंग हिंदी में जानते ही, Only का मीनिंग होता है केवल, जहाँ पे केवल आता है हिंदी की सेंस में निकलकर, वहाँ पे हम यूज़ करते हैं Only को। और ये होता है एक Adverb. तो Adverb हमेशा याद रखिएगा, Adverb I think आपको पता होगा, but for your kind information मैं एक बार रिपीट कर देती हूँ। तो Adverbs वो वर्ब्स होते हैं जो नाउन एंड प्रोनाउन को छोड़कर सेंटेंस के किसी भी पार्ट को मॉडिफाई करते हैं। वे किसी भी एडजेक्टिव को मॉडिफाई कर सकते हैं, वो वर्ब को मॉडिफाई कर सकते हैं, या फिर वो किसी भी अदर वर्ड को मॉडिफाई कर सकते हैं, बट वो नाउन एंड प्रोनाउन को मॉडिफाई नहीं करते, वो होते हैं Adverb. लेकिन अगर हम बात करते हैं इनकी पोजीशन की, इनकी पोजीशन क्या होती है किसी भी सेंटेंस में, तो देखिए इनकी पोजीशन क्या होती है। जो एडवर्ब्स होता है always put near that word whom it modifies. Adverb हमेशा उन वर्ड्स के आसपास रखे जाते हैं, या तो वो पहले भी रखे जा सकते हैं उस वर्ड के, या फिर उस वर्ड के बाद में भी रखे जा सकते हैं जिन्हें वो मॉडिफाई करते हैं। बस यही याद रखिएगा।
अब देखिए जो Only होता है वो उसकी सेंटेंस में क्या पोजीशन होती है, उसको हम कहाँ कहाँ पे यूज़ करते हैं सो that जो मीनिंग है सेंटेंस का वो चेंज हो सके और हमें जो मैसेज कन्वे करना है वो हम इजीली प्रॉपर वे में कन्वे कर सके। तो चलो देखिए सबसे पहले इसकी पोजीशन को देख लेते हैं कि सेंटेंस में कहाँ पे यूज़ होता है। देखिए सबसे पहले जो Adverb Only होता है वो बिफोर अ सब्जेक्ट, वो किसी भी सब्जेक्ट से पहले यूज़ हो सकता है। अब देखिए आप इन्हें देख के पजल मत होइएगा कि अरे ये कैसे समझ ही नहीं आ रहा है। अभी सारे के सारे विद examples मैं आपको कराऊंगी, जस्ट अभी आप ये समझ लीजिए कि ये कहाँ कहाँ पे यूज़ होते हैं। तो देखिए सबसे पहले हम कह सकते हैं कि हम इसे किसी भी सब्जेक्ट से पहले यूज़ कर सकते हैं Only को। बिफोर अ वर्ब, किसी भी वर्ब से पहले यूज़ कर सकते हैं। बिफोर एन ऑब्जेक्ट, किसी भी ऑब्जेक्ट से पहले यूज़ कर सकते हैं। आफ्टर एन ऑब्जेक्ट, किसी भी ऑब्जेक्ट के बाद में यूज कर सकते हैं, और वो ऑब्जेक्ट जो है वो नाउन भी हो सकता है एंड वो ऑब्जेक्ट प्रोनाउन भी हो सकता है। After possessive adjective, possessive adjective के बाद में भी हम इसे यूज कर सकते हैं। तो ये सारे के सारे इसकी पोजीशन होती है कि कहाँ कहाँ पे हम यूज कर सकते हैं। सब्जेक्ट से पहले, before a verb, before an object, after an object and after the possessive adjective. इन सब ये पोजीशन होती है Only की। तो चलो देखिए एक ही सेंटेंस लेंगे हम। देखिए आप एक ही सेंटेंस के मीनिंग को देख के इतना ज़्यादा कंफ्यूज हो जाओगे कि ये कैसे सेंटेंस के मीनिंग को चेंज कर दे। सेंटेंस एक ही रहेगा बट हम Only की पोजीशन को चेंज करेंगे। देखिए ये सारे के सारे सेंटेंस एक ही है, लेकिन बस हमने इनमें क्या चेंज किया है कि हमने जो Only है उसकी पोजीशन को चेंज किया है। यहाँ पे देखिए स्टार्टिंग में यूज़ हुआ है, यहाँ पे वर्ब से पहले यूज़ हुआ है एंड यहाँ पे माई ड्रेस जो कि यहाँ पे ऑब्जेक्ट का काम कर रहा है, यहाँ पे ऑब्जेक्ट से पहले यूज़ हुआ है एंड यहाँ पे पजेसिव प्रोनाउन, पजेसिव एडजेक्टिव के बाद यूज़ हुआ है एंड यहाँ सेंटेंस के जस्ट लास्ट में कह सकते हैं कि ऑब्जेक्ट के बाद में यूज़ हुआ है। सेंटेंस सेम है, बस हमने पोजीशन चेंज किया Only की, और देखिए मीनिंग कैसे चेंज होता है किसी भी सेंटेंस का। फर्स्ट सेंटेंस है Only she saw my dress. इसका क्या मतलब है? Only she, केवल उसने, किसने? शी ने, केवल उसने सो माई ड्रेस, मेरी ड्रेस देखी। यानी कि केवल वहां पे बहुत सारे लोग थे, किसी ने मेरी ड्रेस नहीं देखी। किसने देखी मेरी ड्रेस? केवल, केवल शी ने। तो Only she यानी कि केवल उसने मेरी ड्रेस देखी, राइट। अब नेक्स्ट देखिए, she only saw my dress, उसने केवल देखी। देखिए यहाँ पे किससे पहले यूज हुआ है? Only सो से पहले यूज हुआ है, यानी कि उसने केवल देखी, कुछ कहा नहीं या कुछ किया नहीं, उसने केवल मेरी ड्रेस देखी, राइट। केवल देखा उसने मेरी ड्रेस को, क्या है? Only सो यानी कि केवल देखा, कुछ नहीं कहा, कुछ नहीं किया। तो देखिए कैसे मैं Only, उसने मेरी ड्रेस को केवल देखा, ठीक है। Next, she saw only my dress. अब इसका मीनिंग क्या है? शी सो, उसने देखी, क्या? Only my dress, केवल मेरी ड्रेस, किसी और की ड्रेस उसने नहीं देखी, है ना। तो उसने क्या देखा, वहां पे बहुत सारे लोग थे, वो किसी और की ड्रेस भी देख सकती थी बट नहीं, उसने क्या किया? सी सा, उसने देखा Only my dress, केवल मेरी ड्रेस उसने देखी, right. Next, She saw my only dress. अब देखिए यहाँ पे माई पहले आ गया है, पजेसिव एडजेक्टिव है, एंड यहाँ पे Only आया है एंड आफ्टर दैट ड्रेस आया है। तो इसका मतलब है जब Only किसी प्रोनाउन, किसी नाउन से पहले लग जाता है तो Only का मतलब होता है केवल एक, Only एकमात्र, राइट। तो उसने मेरी एकमात्र ड्रेस देखी, यानी कि मेरे पास और ड्रेस नहीं है, तो उसने क्या देखी, मेरी एकमात्र ड्रेस जो मेरे पास है। तो यहाँ पे यह पजेसिव एडजेक्टिव के बाद आया है, तो देखिए एकमात्र ड्रेस जो मेरे पास थी, उसने मेरी वो ड्रेस देखी जो मेरे पास अकेली थी, उसके अलावा मेरे पास कोई ड्रेस नहीं थी। तो इसका मीनिंग हो जाएगा मेरी एकमात्र ड्रेस को उसने देखा। She saw my dress only. अब देखिए यहाँ पे Only सेंटेंस के लास्ट में आया है एंड यहाँ पे ये नाउन के, कह सकते हैं नाउन के बाद आया या फिर ऑब्जेक्ट के बाद आया है। तो यहाँ पे इसका मीनिंग है उसने देखा, क्या देखी उसने, माई ड्रेस Only, केवल मेरी ड्रेस, मे, मेरी ड्रेस केवल, उसने केवल मेरी ड्रेस देखी। तो इसका मतलब है कि मेरे पास और भी सामान था, बुक्स थी, पेन्स थे, और भी सामान था, बट उसने क्या देखी, केवल ड्रेस देखी उसने, कोई और सामान नहीं देखा। तो देखिए कैसे सेंटेंस चेंज हुआ। यहाँ पे है उसने केवल क्या किया, केवल उसने मेरी ड्रेस देखी। सेकंड में अगेन देखिए, उसने कि मेरी ड्रेस को केवल देखा, कुछ कहा नहीं, उसने मेरी ड्रेस को केवल देखा। She saw only my dress, उसने केवल मेरी ही ड्रेस को देखा, किसी और की ड्रेस को नहीं देखा। She saw my only dress, उसने मेरी एकमात्र ड्रेस को देखा, यानी कि मेरे पास एक ही ड्रेस है, उसने मेरी उस ड्रेस को देखा। She saw my dress only, उसने केवल मेरी ही ड्रेस को देखा, उसने क्या किया, मेरी केवल ड्रेस को केवल देखा। तो क्या किया, मेरे पास और भी सामान था लेकिन उसने क्या किया, केवल ड्रेस को देखा। उसने क्या किया, केवल ड्रेस को देखा मेरी और कुछ नहीं, राइट। तो देखिए आई थिंक सारे के सारे सेंटेंस में, जैसे मैंने आपको मीनिंग हिंदी में भी बताया है एंड इंग्लिश में भी बताया, आई थिंक सारे के सारे सेंटेंसेस में आपको डिफरेंस नज़र आ गया होगा कि एक छोटा सा Only किस तरीके से पूरे सेंटेंस का मीनिंग चेंज कर सकता है। तो हम कह सकते हैं कि that is a miracle word, एक मिरेकल वर्ड है जो सेंटेंस में कहीं पे भी यूज होके उस सेंटेंस के पूरे मीनिंग को चेंज कर सकता है। तो बस आई थिंक समझ में आ गया होगा। तो यही थी आज की वीडियो, आप इसको अच्छे से समझ लीजिएगा और आज के बाद Only का अच्छे से यूज़ कर, करिएगा ताकि आप जो मैसेज कन्वे करना चाहते हो सामने वाले को वो प्रॉपर आप कन्वे कर पाए। तो बस इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, take care, stay healthy and keep learning.